पाठ एक, सवेरा, मॉर्निंग। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत कविता में कवि ने प्रातःकाल के दृश्य का बहुत ही सुंदर चित्रण किया है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, सस्वर वाचन श्रवण, पठन, पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, वर्णों को जोड़कर शब्द बनाना, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन। शिक्षा सूरज की रोशनी से अंधेरा दूर हो जाता है। सुबह का समय मन में जोश व उत्साह भर देता है। सूरज की किरणें आती है, सारी कलियाँ खिल जाती है, अंधकार सब खो जाता है, सब जग सुंदर हो जाता है। चिड़िया गाती है मिलजुल कर, बहते हैं उनके मीठे स्वर। ठंडी ठंडी हवा सुहानी, चलती है जैसे मस्तानी। नई ताजगी नई कहानी, नया जोश पाते हैं प्राणी। खो देते हैं आलस सारा, और काम लगता है प्यारा। सुबह भली लगती है उनको, मेहनत प्यारी लगती जिनको। अगर सुबह भी अलसा जाए तो क्या जग सुंदर हो पाए, तो क्या जग सुंदर हो पाए। पाठ दो, कटोरे का जल, वाटर ऑफ द बोल। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। कटोरे का जल विजयनगर तक सुरक्षित पहुंचाना था। रास्ता उबड़ खाबड़ था। राजा और सभी दरबारी इस समस्या से परेशान थे। तेनालीरामन ने क्या किया, पाठ पढ़कर जानिए। एक बार राजा कृष्णदेवराय अमरकंटक की यात्रा पर गए। उनके साथ प्रमुख दरबारी और सैनिक भी थे। जहां से नर्मदा नदी निकलती है, वहां उन्हें एक सिद्ध संत के दर्शन हुए। संत पृथ्वी से एक फुट ऊंचे हवा में स्थित थे। उनकी आंखें बंद थी। मुंह से निरंतर ओम का स्वर निकल रहा था।
नीचे धरती पर मृगछाला बिछी थी।
यह।
देखकर राजा हैरान हो उठे और दरबारियों सहित हाथ जोड़कर वहीं बैठ गए। कुछ देर बाद संत ने आँखें खोली धीरे धीरे पृथ्वी पर आए, फिर धरती पर बिछी मृगछाला पर टिक गए। हाथ जोड़े सामने बैठे कृष्णदेव राय को देखकर बोले, कहो कृष्णदेव, आनंद में हो ना? जी महाराज। राजा कृष्णदेव राय ने नम्र स्वर में उत्तर दिया, किंतु सकुचाकर बोले, मैं सब जानता हूँ, संत ने कहा। आजकल विजयनगर राज्य पर संकट के बादल छाए हैं। शत्रुओं के हमलों ने राजकोष को खाली कर दिया है, यही ना? राजा नतमस्तक हो गए। संत ने राजा को एक कटोरा देकर उसमें नर्मदा का जल भरकर लाने के लिए कहा। राजा कटोरे में नर्मदा का जल ले आए। संत ने अपनी जल में कुछ मंत्र पढ़कर राजा से बोले, कटोरे के इस जल के छींटे सात दिन तक अपने खजाने में मारना, खजाना भर जाएगा, कभी खाली नहीं रहेगा, पर सावधानी रखना कि जल कटोरे में ही रहना चाहिए।
अंगुली डुबोई। वह।
कृष्णदेव राय प्रसन्नता से भर उठे। जल के कटोरे को सावधानी से लेकर अपनी छावनी में लौटे और दरबारियों तथा सैनिकों को विजयनगर चलने का हुक्म दिया। डेरे तंबू उखाड़ लिए गए, सारा सामान बाँध लिया गया, रथों में घोड़े जोत दिए गए, किंतु राजा परेशान थे। जब दरबारियों ने पूछा तो वे बोले, जल का ये कटोरा इतनी लंबी और ऊबड़ खाबड़ यात्रा के बाद विजयनगर तक कैसे पहुंचेगा? छलक छलक कर सारा जल रास्ते में ही समाप्त हो जाएगा। समस्या बड़ी थी। जल से भरे कटोरे को विजयनगर तक पहुंचाना सभी को असंभव लग रहा था। राजा कृष्णदेवराय ने एक एक करके सभी दरबारियों से इस काम को करने के लिए कहा, पर कोई तैयार नहीं हुआ। आखिर में तेनाली रामन ही बचा। राजा ने उसे देख निराशा से कहा, अशक्त तेनाली रामन से क्या कहा जाए? आते समय रास्ते भर सोता ही रहा था, इससे पूछना तो व्यर्थ ही है। नहीं महाराज, एकाएक तेनालीरामन बोल पड़ा, सो तो मैं इसलिए रहा था कि कोई काम न था। पवित्र जल से भरा कटोरा साथ होगा तो शायद आँख न लगे।
यह।
राजा बोले, सोच लो, यदि इस कटोरे का जल कम हुआ या गिरा तो तुम्हारे शरीर से गर्दन अलग हो जाएगी।
मुझे स्वीकार है अन्नदाता, तेनालीरामन जल से भरा कटोरा लेते हुए बोला। आप प्रस्थान करने का हुक्म दीजिए। कृष्णदेवराय ने सभी को अपने अपने रथ पर सवार होकर प्रस्थान करने का आदेश दिया। सभी विजयनगर की ओर चल पड़े। रास्ते भर सभी जल के कटोरे के बारे में सोचते रहे। राजा ने जब जब सैनिक भेजकर कटोरे के बारे में जानना चाहा, तब तब उन्हें बताया गया कि तेनालीरामन रथ में सोया हुआ है, कटोरे का कहीं पता नहीं। मंत्री, सेनापति, पुरोहित आदि को जब भी समाचार मिलता तो वे मन ही मन खुश होते।
यह।
आगे आगे सेनापति का रथ था।
वह।
सबको ऐसे रास्ते से लेकर जा रहा था जो काफी उबड़ खाबड़ था। तेनालीरामन का रथ जोर जोर से हिचकोले खा रहा था। विजयनगर आते आते सभी को विश्वास हो गया था कि कटोरे का जल तो जल, इतनी कठिन यात्रा में कटोरा ही पिचक कर टूट फूट गया होगा। जब सभी रथ महल के आगे रुके तो राजा कृष्णदेवराय ने सैनिकों से कहा, तेनालीरामन को कहो कि पवित्र जल से भरा कटोरा मुझे दे दे।
जगाकर।
जैसे जैसे सैनिक तेनालीरामन के रथ की ओर बढ़ रहे थे, दरबारियों को तेनालीरामन की मृत्यु पास आती दिखाई दे रही थी। तेनालीरामन उस समय भी सोया हुआ था। सैनिकों ने उसे जगाया तो वो आंखें मलते हुए उठा, बाहर झांका, सैनिकों की बात सुनी, फिर रथ की छत से बंधा थैला उतारकर राजा के पास चल दिया। तेनालीरामन को कटोरे की जगह झोला लटकाए आता देख राजा बोले, मैंने तुम्हें झोला नहीं, पवित्र जल से भरा कटोरा लाने के लिए कहा था। वही लाया हूं अन्नदाता। कहते कहते तेनालीरामन ने झोले में हाथ डाला और जल से भरा कटोरा राजा को दे दिया। कटोरे को देखकर सभी हैरान थे। राजा कृष्णदेवराय कभी तेनालीरामन की थैले की ओर देखते, कभी जल से लबालब भरे कटोरे की ओर। जब उनसे रहा न गया तो बोले, यदि तुम हमें बता दो कि इस झोले में रखकर तुम जल से भरे इस कटोरे को सुरक्षित कैसे लाए, तो जो मांगोगे वही मिलेगा। तेनालीरामन मुस्कुराया, थैले में हाथ डाला, फिर एक फटा गुब्बारा निकालकर राजा के सामने रख दिया। बोला, मैंने जल से भरा ये कटोरा इस गुब्बारे में रख दिया था। गुब्बारे की रबर कटोरे के चारों ओर कसी होने से जल भरा कटोरा यहाँ तक सुरक्षित आ पहुंचा।
पाठ तीन, हृदय परिवर्तन, चेंज ऑफ़ हार्ट। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ में लेखक ने बताया है कि दूसरों को हानि पहुंचाकर प्राप्त की गई जीत असल में जीत नहीं होती। निस्वार्थ भाव से दूसरों की मदद करना और संवेदनशील होना ही असली सफलता है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन, श्रवण, पठन, पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक संयुक्ताक्षर से शब्द बनाना, की या की से रिक्त स्थान भरना, अनेकार्थी शब्दों का वाक्य प्रयोग द्वारा अर्थ स्पष्ट करना, ना लगाकर क्रिया शब्द बनाना, पाठ से शब्द चुनकर लिखना, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, परियोजन कार्य, संवाद, शिक्षा। हम प्रेम से ही किसी का दिल जीत सकते हैं, डराकर नहीं। सिकंदर महान ने कई युद्ध जीते थे।
वह।
सारे संसार पर विजय प्राप्त करना चाहता था। बहुत से देशों पर विजय प्राप्त करने के बाद उसने अपने सेनापतियों को भारत की ओर कूच करने का आदेश दिया। प्राचीन काल में भारतवर्ष सारे संसार में सोने की चिड़िया के नाम से प्रसिद्ध था। सिकंदर का आदेश मिलते ही सेनापतियों ने नक्शे देखे और भारत की ओर कूच कर दिया। विशाल हिमालय की बर्फीली चोटियों को पार कर देश में प्रवेश किया और सिंधु नदी तक पहुँच गए। वहाँ पहुंचकर अपने खेमे गाड़ दिए गए। एक दिन सिकंदर अपने घोड़े पर सवार होकर जंगल की ओर निकल पड़ा। जैसे ही थोड़ा आगे बढ़ा, उसे दूर कहीं आग की लपटें दिखाई दी।
वह। वह।
नज़दीक गया तो कुछ संत सिंधु नदी के तट पर यज्ञ करते दिखाई दिए। एक पेड़ की ओट में वो चुपचाप खड़ा हो गया। सर्दी का मौसम था। उन संतों ने नाम मात्र के कपड़े पहने हुए थे। सिकंदर को लगा कि उनके पास तन ढकने को कपड़े नहीं है। उसे उनकी निर्धनता पर दया आने लगी। उसने सोचा कि इन नंगे फकीरों के लिए कुछ करना चाहिए। रात काफ़ी हो चुकी थी।
वह।
वापस अपने खेमे में गया और उसने प्रधान सेनापति को बुलाकर आदेश दिया, फ़ौरन कुछ गर्म कपड़ों और कंबलों की व्यवस्था की जाए, मुझे उनकी आवश्यकता है। आदेश पाते ही गर्म कपड़ों और कंबलों के ढेर सिकंदर के सामने लग गए। उन्हें घोड़ों पर लदवाकर सिकंदर स्वयं काफिले को जंगल की ओर ले चला। कारवां सिंधु तट पर पहुँचा, जहाँ अभी तक यज्ञ चल रहा था।
यज्ञ की आहुतियों और मंत्रों के उच्चारण से वायुमंडल गूंज रहा था।
वह।
अपने घोड़े को उनके करीब ले गया, पर सिकंदर और काफिले पर संतों का ध्यान नहीं गया। सिकंदर उनका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने के लिए अपना घोड़ा उनके निकट ले गया। फिर से ज़ोर से थपथपाया और स्वयं भी ज़ोर से खांसा, लेकिन फिर भी किसी ने उसकी ओर ध्यान नहीं दिया। सिकंदर इससे चिढ़ गया। घोड़े से उतरकर वो सबसे वृद्ध संत की ओर बढ़ा। संत ने तब भी उसे नहीं देखा। इससे सिकंदर ने अपने आप को बहुत उपेक्षित महसूस किया। तब उसने एक संत को झझकोर कर कहा, ए फकीर, सुनो, मैं सिकंदर महान हूँ। संत ने निर्विकार भाव से उसकी ओर देखा, फिर शांत व मधुर स्वर में पूछा, कहो नवयुवक, क्या चाहते हो? मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? सिकंदर इस प्रश्न से सकपका गया। उसने हिचकिचाते हुए कहा, मैं मैं तुमसे कुछ नहीं चाहता हूँ। मैं सिकंदर महान हूँ। इतनी सर्दी में नंगे बदन देखकर तुम लोगों के लिए गर्म कपड़े और कंबल लाया हूँ। संत ने तीखी दृष्टि से सिकंदर को देखा। करीब आकर उसके कंधे पर हाथ रखकर बोले तो तुम ही सिकंदर हो जो देशों को लूटकर उन पर विजय प्राप्त करता है।
वह।
फिर अट्टहास करते हुए पूछा अच्छा नवयुवक तो बताओ कि कभी लुटेरा भी विजयी या दानी हो सकता है?
यह।
इतना कहते हुए संत ने ठहरी दृष्टि से सिकंदर की आँखों में झांका। सिकंदर का चेहरा पीला पड़ गया। उसे समझ नहीं आया कि क्या उत्तर दे।
वह। वह।
स्तब्ध सा बुत की भांति खड़ा रहा। संत ने बात आगे बढ़ाई, मेरे बच्चे, यदि तुम सचमुच विश्व विजय करना चाहते हो तो पहले अपने प्रेम से देशवासियों के दिल जीतो। जहाँ तक हमारी बात है, हमें किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है। हमारी चिंता छोड़ो। हम संन्यासी हैं और अब जो कुछ हमारे पास बचा है, हम तो उसका भी त्याग करने जा रहे हैं। अब कहो, तुम्हें क्या चाहिए? सिकंदर को अपने कानों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। ऐसा तो उसने कभी न कहीं देखा था, न सुना था। उसे ग्लानि होने लगी। उसका मन उदास हो गया। उसने संत का मूक अभिवादन किया। फिर बिना एक भी शब्द बोले अपने घोड़े पर सवार होकर अपने खेमे की ओर चल पड़ा। उसका कारवां भी उसके पीछे पीछे था।
भोर हो गई थी और सिकंदर पक्षियों की मधुर चहचहाहट को सुन रहा था। उसका हृदय परिवर्तित हो चुका था। उसने निश्चय कर लिया था कि अब और आगे नहीं बढ़ना है। सिकंदर महान ने कई युद्ध जीते थे।
वह।
सारे संसार पर विजय प्राप्त करना चाहता था। बहुत पाठ चार, पुस्तक प्रेमी Abraham Lincoln, book lover Abraham Lincoln. पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ में अमेरिका के राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन के पुस्तकें पढ़ने के शौक का वर्णन है। इस शौक के कारण उन्हें एक बार अपने शिक्षक से डांट भी खानी पड़ी। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन, श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर, पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, ए तथा अंग का प्रयोग कर शब्द लिखना, शब्द युग्म से वाक्य बनाना, पाठ से छांट कर तीनों प्रकार के संज्ञा शब्द लिखना, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, संवाद, लेखन, शिक्षा, हमें अच्छी अच्छी पुस्तकें ज़रूर पढ़नी चाहिए, पुस्तकें ज्ञान का स्रोत हैं। बहुत पहले की बात है, अमेरिका के एक गाँव डियाना में टॉमस लिंकन नाम का एक मजदूर रहता था। अब्राहम उसी मजदूर के पुत्र थे। एक गरीब मजदूर की संतान होकर भी अब्राहम बहुत विद्या प्रेमी थे। उन्हें पुस्तकें पढ़ने का बड़ा शौक था। खोज खोज कर वे अच्छी अच्छी पुस्तकें पढ़ते थे। कभी बीमार पड़ जाते तो अपनी बहन से पुस्तकें पढ़वा कर सुनते थे। वे उपहार में रुपए पैसे के बजाय पुस्तकें लेना ही पसंद करते थे। एक दिन अब्राहम ने अपने शिक्षक के पास अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति जॉर्ज वॉशिंगटन की जीवनी देखी। उसने पुस्तक अपने शिक्षक से पढ़ने के लिए मांगी।
वह।
शिक्षक सोच में पड़ गए। फिर कुछ सोचकर बोले, देखो अब्राहम, मैं किसी को अपनी पुस्तकें नहीं देता, लेकिन तुम्हारे पुस्तक प्रेम के कारण दे रहा हूँ।
यह।
इसे जरा सावधानी से रखना, देखना फटे नहीं, न ही खोए। जी नहीं, फटना और खोना तो दूर, अगर कहीं दाग धब्बा भी लग जाए तो आप मुझे जो चाहे दंड दीजिए। ये पुस्तक मैं आपको बहुत जल्द लौटा दूँगा। अब्राहम ने जवाब दिया। वे पुस्तक लेकर प्रसन्नता से उछलते कूदते घर की ओर चल दिए।
सर्दियों की रात थी। माता पिता अंगीठी के पास बैठे आग ताप रहे थे। अब्राहम भी उन्हीं के पास बैठकर पढ़ने लगे। कई घंटे बीते, सब सो गए। अब्राहम अपनी पुस्तक में ही खोए रहे। बीच बीच में कई बार पिता की आँख खुली। उन्होंने अब्राहम से सो जाने के लिए कहा। अंत में पिता की डांट भी सुननी पड़ी। मन मारकर अब्राहम ने पुस्तक खिड़की पर रखी और बिस्तर पर लेट गए। पढ़ी हुई बातों को सोचते सोचते न जाने कब उन्हें नींद आ गई। सवेरे पुस्तक पढ़ने के विचार से वे सबसे पहले उठे और खिड़की के पास पहुँचे। लेकिन वहाँ जो कुछ देखा, उसे देखकर उनका दिल धक से रह गया। रात को वर्षा हुई थी। पानी की बौछार से पुस्तक पूरी तरह गीली हो गई थी। उसके कुछ पृष्ठ मुड़ तुड़ और गल गए थे। बालक अब्राहम को काटो तो खून नहीं। उनके कानों में शिक्षक के शब्द गूंजने लगे। अब क्या उत्तर दूँगा मैं उन्हें? परंतु बैठने से तो काम चलेगा नहीं। अब्राहम उसी समय पुस्तक लेकर शिक्षक के पास पहुँचे। उनकी आँखों में आँसू थे। ग्लानि से सिर झुका हुआ था। शिक्षक महोदय पुस्तक देखते ही बरस पड़े। आखिर तुमने लापरवाही से इतनी सुंदर और मौल्यवान पुस्तक नष्ट कर ही डाली। इसीलिए तो मैं अपनी पुस्तकें किसी को नहीं देता। आँखें नीची किए अब्राहम ने कहा, क्या कहूँ, पुस्तक मैंने खिड़की पर रख दी थी। रात को अचानक पानी बरसा और पुस्तक भीग गई। इस अपराध के लिए मैं दुखी हूँ। लज्जित या दुखी होने से काम नहीं चलेगा। तुम्हें मेरी पुस्तक की कीमत देनी होगी। मैं कोई लखपति नहीं हूँ, समझे? लेकिन मेरे पास तो पैसे नहीं है, अब्राहम ने कहा। पैसे नहीं है तो क्या हुआ? हाथ पैर तो है। बताइए, फिर मैं क्या करूँ? अब्राहम ने असहाय स्वर में कहा। पुस्तक यहाँ रख दो और तीन दिन तक मेरे खेत में घास काटो। बस मैं समझ लूँगा कि मेरी पुस्तक का मूल्य वसूल हो गया। उसके बाद पुस्तक भी तुम्हारी हो जाएगी, शिक्षक ने अब्राहम से कहा।
यह।
अब्राहम के हृदय का बोझ दूर हो गया। वे प्रसन्नता से तीन दिनों तक शिक्षक के खेत में घास काटते रहे। चौथे दिन उस पुस्तक को अपने हाथ में लिए घर आकर अब्राहम ने अपनी बहन से कहा, घास काटनी पड़ी तो क्या हुआ? पुस्तक तो अपनी हो गई।
बाद में यही बालक अमेरिका का राष्ट्रपति बना, जिसने दास प्रथा को दूर किया। पाठ पांचवा, चतुर चित्रकार, क्लेवर पेंटर। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत कविता के माध्यम से कवि ने यह सलाह दी है कि संकट के समय हमें धैर्य, साहस और सूझबूझ से स्वयं की रक्षा करनी चाहिए। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, सस्वर वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक पर्यायवाची शब्द, वचन बदलना, का, के, की से रिक्त स्थान भरना, सर्वनाम की पहचान करना, विशेषण शब्द लिखना, वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखना, समूहवाची शब्द लिखना, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, संवाद, कला संबद्धता। शिक्षा संकट के समय हमें धैर्य, साहस और समझदारी से काम लेना चाहिए। चित्रकार सुनसान जगह में बना रहा था चित्र। इतने ही में वहाँ आ गया जंगल का राजा मित्र। उसे देख कर चित्रकार के तुरंत उड़ गए होश। नदी, पहाड़, पेड़ पत्तों का रह न गया कुछ जोश। फिर उसको कुछ हिम्मत आई, देख उसे चुपचाप। बोला, सुंदर चित्र बना दूँ, बैठ जाइए आप। डगरू मकरू बैठ गया सारे अंग बटोर।
वह।
बड़े ध्यान से लगा देखने चित्रकार की ओर। चित्रकार ने कहा, हो गया आगे का तैयार। अब मुँह आप उधर तो करिए जंगल के सरदार। बैठ गया पीठ फिराकर चित्रकार की ओर।
वह।
चित्रकार चुपकी से खिसका जैसे कोई चोर। बहुत देर तक आँख मूंद कर पीठ घुमा कर शेर। बैठे बैठे लगा सोचने इतनी हुई क्यों देर। झील किनारे नाव थी, एक रखा था बाँस। चित्रकार ने नाव पकड़कर लीजी भर के सांस।
जल्दी जल्दी नाव चलाकर निकल गया वो दूर। इधर शेर था धोखा खाकर झुंझला हट में चूर। शेर बहुत खिसिया कर बोला, नाव जरा ले रो कोची और कागज़ तो ले जा रे कायर डरपोक। चित्रकार ने कहा, तुरंत ही रखिए अपने पास। चित्रकला का आप कीजिए जंगल में अभ्यास। चित्रकला का आप कीजिए जंगल में अभ्यास। पाठ छ संतुलित भोजन, स्वस्थ जीवन बैलेंस डाइट हेल्दी लाइफ पाठ परिचय चैप्टर इंट्रोडक्शन हमें हमेशा सुबह जल्दी उठना चाहिए तथा अपनी दिनचर्या को उत्तम बनाना चाहिए, संतुलित भोजन ग्रहण करना चाहिए तथा साफ़ सफ़ाई का ध्यान रखना चाहिए। पाठ का उद्देश्य चैप्टर ऑब्जेक्टिव कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर, पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक तत्सम, तद्भव, पर्यायवाची, विशेषण, क्रिया, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, परियोजना कार्य, शिक्षा, स्वस्थ रहने के लिए स्वच्छता, पौष्टिक भोजन व व्यायाम ज़रूरी। पात्र परिचय, नमन, नानाजी, माँ तथा मामा जी रोहन। घर के सभी लोग बैठक में बैठे हुए हैं और हँसी मज़ाक कर रहे हैं। नमन, माँ, खाने की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, क्या बना रही हो? माँ, आज लंदन से तुम्हारी मौसी आ रही है तो उन्हीं की फरमाइश का खाना बना रही हूँ। नाना जी तुम्हारी मौसी तो कई दिनों तक फ्रिज का रखा खाना भी खा लेती है, उसे तो भारतीय भोजन में रुचि ही नहीं है। नमन नाना जी फास्ट फ़ूड तो हम सब कभी कभी ही खाते हैं। नाना जी हमें हमेशा घर में बना पौष्टिक भोजन ही खाना चाहिए, क्योंकि घर का बना खाना हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। नमन नाना जी कल हमारे स्कूल में स्वास्थ्य दिवस है, वहाँ होने वाली चर्चा में मैं भी हिस्सा लूँगा। नाना जी हाँ नमन, बिल्कुल। नमन नाना जी क्या आप मेरी कुछ मदद कर सकते हैं? नाना जी हाँ बेटा, क्यों नहीं?
तभी मामा जी भी आ जाते हैं। मामा जी, क्या बातचीत हो रही है? माँ, अरे रोहन तुम कब आए? बिल्कुल ठीक समय पर आए हो। कल नमन के स्कूल में स्वास्थ्य दिवस मनाया जा रहा है, उसी के बारे में कुछ बातें हो रही है। नमन, मामा जी आप भी कुछ स्वास्थ्य से संबंधित बातें बता दीजिए। स्कूल में सब संतुलित भोजन से संबंधित बातें करते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि संतुलित भोजन क्या है? मामा जी, दाल, हरी सब्जियां, रोटी, दूध, दही, सलाद आदि हमारे शरीर को पौष्टिक तत्व प्रदान करते हैं। जब हमारे आहार में इनकी आवश्यक मात्रा शामिल की जाती है तो उसे ही संतुलित भोजन कहा जाता है। पौष्टिक तत्वों की कमी से शरीर में रोगों से लड़ने की ताकत कम हो जाती है और हम बीमार पड़ जाते हैं। नमन, हम रोज रोज खाना खाने से वो भी तो जाते हैं।
यह
क्या फास्ट फूड जैसे खाने को पौष्टिक नहीं बना सकते हैं? माँ, बिल्कुल बना सकते हैं। नूडल्स, पिज्जा और पास्ता में सब्जियां ज्यादा से ज्यादा डालकर खाओ। बर्गर में खूब सारा सलाद लगाकर खाओ। मामा जी, बेटा नमन, भोजन के साथ साथ व्यायाम करना तथा खेलना कूदना भी जरूरी होता है, जिससे हमारी हड्डियां मजबूत रहती हैं। नाना जी, नमन, शरीर को स्वस्थ रखना हमारे हाथों में ही होता है। रात को समय पर सो और सुबह समय पर उठो। सुबह पंद्रह मिनट व्यायाम करोगे तो शरीर में दिन भर ताजगी बनी रहेगी। रोज नहाना, शरीर को साफ रखना, साफ सुथरे कपड़े पहनना, सब चीजें हमारे शरीर को स्वस्थ रखती हैं।
यह।
मामा जी, खाने से पहले और बाद में अच्छी तरह से हाथ धोना, दांत साफ करना आदि बहुत जरूरी है, क्योंकि कीटाणु हाथों के रास्ते पेट में पहुंच सकते हैं। दांत साफ न करने पर दांतों में सड़न पैदा हो जाती है, जिससे मुंह से दुर्गंध आने लगती है। माँ, हमें समय समय पर अपने नाखूनों की सफाई भी करनी चाहिए, क्योंकि अगर हम नाखूनों की सफाई नहीं करेंगे तो उनमें भरा मैल भोजन के साथ शरीर में पहुंच सकता है। नाना जी, स्वच्छता का ध्यान रखोगे तभी स्वस्थ बन पाओगे। नमन, आप सभी से बात की तो समझ में आया कि स्वस्थ रहना हमारे शरीर के लिए कितना लाभदायक है। तभी दरवाजे की घंटी बजती है। नमन, लगता है मौसी आ गई। पाठ सात, प्रेरक व्यक्तित्व, इंस्पायरिंग पर्सनालिटीज।
पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ में स्वामी दयानंद सरस्वती, सुभाष चंद्र बोस और लाल बहादुर शास्त्री के जीवन से जुड़े कुछ ऐसे प्रसंग दिए गए हैं जो हमें धर्म, सूझबूझ और सेवा भाव के गुण सिखाते हैं। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव। कौशल, वाचन, श्रवण, पठन, पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक क्रिया विशेषण, गलत वर्तनी चुनना, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, खोजबीन। शिक्षा, हमें पाखंड से दूर रहना चाहिए, हमें मनुष्यता का धर्म अपनाना चाहिए तथा सूझबूझ से काम करना चाहिए। स्वामी दयानंद सरस्वती। आर्य समाज की स्थापना करने वाले स्वामी दयानंद सरस्वती मूर्ति पूजा और पाखंड के घोर विरोधी थे। अपने यही विचार स्वामी जी लोगों को भी देते थे। जो लोग देवी देवताओं की मूर्तियाँ बनाकर बाज़ार में बेचते और अपने परिवारों का खर्च चलाते थे, उन्हें बात पसंद नहीं आई।
यह।
वे लोग स्वामी जी से क्रुद्ध हो गए और किसी न किसी प्रकार से हर समय उन्हें हानि पहुँचाने की बात सोचने लगे। एक दिन किसी पाखंडी पंडित को ऐसा अवसर मिल ही गया जब स्वामी जी को हानि पहुँचा सके।
वह।
उसने स्वामी जी को पान में विष दे दिया। स्वामी जी को शीघ्र ही इस बात का पता चल गया। उन्होंने कोई क्रिया करके तुरंत विष को शरीर से बाहर निकाल दिया और इस प्रकार अपनी प्राण रक्षा की। सब कुछ जानते हुए भी स्वामी जी ने अपराधी से कुछ नहीं कहा, मानो कुछ हुआ ही नहीं। ये घटना अनूप शहर यानी कि उत्तर प्रदेश की है। उस समय वहाँ सैयद मोहम्मद नामक एक तहसीलदार था, जो स्वामी जी का बहुत बड़ा प्रशंसक था। जैसे ही उसे इस घटना की खबर मिली, उसने अपराधी को तुरंत बंदी बना लिया।
यह।
काम करके प्रशंसा पाने के उद्देश्य से तहसीलदार स्वामी जी के पास गया और उन्हें सारी घटना बता दी। स्वामी जी को तहसीलदार का कार्य बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, परंतु वे उससे कुछ नहीं बोले।
यह।
तहसीलदार को स्वामी जी के व्यवहार पर बहुत आश्चर्य हुआ और उसने स्वामी जी से नाराज़गी का कारण पूछा। उसकी बात सुनकर स्वामी जी बोले, मैं संसार को बंदी बनाने का नहीं, बल्कि स्वतंत्र होने का मार्ग दिखाना चाहता हूँ। अगर दुष्ट अपनी दुष्टता नहीं छोड़ता तो भला हम अपनी श्रेष्ठता क्यों छोड़े? स्वामी जी की बात सुनकर तहसीलदार उनके आगे नतमस्तक हो गया। स्वामी जी के निर्देश पर उसने बंदी को छोड़ दिया।
सुभाष चंद्र बोस। नेताजी सुभाष चंद्र बोस में वीरता, साहस और देशभक्ति के गुणों के साथ साथ सेवा भाव भी कूट कूट कर भरा था। जब सुभाष स्कूल में पढ़ते थे, तब कटक शहर में हैजा फैल गया। हज़ारों लोग मौत के मुँह में समाने लगे। सुभाष अपने साथियों के साथ बीमार लोगों की सेवा में जुट गए। कुछ लोगों को किसी के द्वारा किए जाने वाले अच्छे कार्य भी बुरे ही लगते हैं। हैदर नाम के एक दुष्ट ने उनके सेवा कार्यों की आलोचना करनी शुरू कर दी। लेकिन इसी बीच हैदर के परिवार के भी कई सदस्य हैजे की चपेट में आ गए। कोई भी उनकी सहायता करने के लिए आगे नहीं आया, परंतु सुभाष तो अतिशय क्षमाशील थे। इसीलिए हैदर की आलोचना को ध्यान में न रखकर उन्होंने तथा उनके साथियों ने हैदर के परिवार की खूब सेवा की। उन सभी ने मिलकर हैदर के घर और आसपास की सफ़ाई भी की।
यह
देखकर हैदर को बहुत शर्मिंदगी हुई। उसने अपनी गलती के लिए सुभाष से क्षमा मांगी और फूट फूट कर रोने लगा।
यह
देखकर सुभाष को दया आ गई। वे बोले, रो मत भाई, तुम्हारे परिवार के लोग जल्दी ही ठीक हो जाएँगे। हम तो अपना कर्तव्य ही निभा रहे हैं। किसी के दुख में साथ देना ही तो मनुष्य का धर्म है। इस प्रकार अपने सेवा भाव से नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने एक दुष्ट व्यक्ति का भी हृदय परिवर्तित कर दिया। लाल बहादुर शास्त्री। बात कानपुर की है। क्रिकेट का टेस्ट मैच हो रहा था। उन दिनों लाल बहादुर शास्त्री उत्तर प्रदेश के गृह मंत्री थे। वे मैच देख रहे थे। इसी बीच किसी बात को लेकर छात्रों और पुलिस में कहासुनी हो गई। इस पर सभी छात्र भड़क गए। मामला बिगड़ता देख शास्त्री जी छात्रों को समझाने गए। तो सभी ने एक स्वर में मांग की कि जब तक लाल पगड़ी मैदान में रहेगी, वे मैच नहीं होने देंगे। शास्त्री जी असमंजस में पड़ गए। लाल पगड़ी यानी पुलिस का रहना तो आवश्यक है, अन्यथा झगड़े फसाद को कौन रोकेगा? शास्त्री जी को तुरंत एक रास्ता सूझा और उन्होंने छात्रों से कहा, आज तो आप मैच होने दीजिए, कल से एक भी लाल पगड़ी आपको यहाँ नहीं दिखेगी। छात्र मान गए, मैच शुरू हो गया। दूसरे दिन छात्रों ने देखा कि मैदान में फिर पुलिस वाले मौजूद थे। उनका पारा चढ़ गया। उन्होंने शास्त्री जी को घेर लिया। तब शास्त्री जी ने कहा, आप लोग यूँ ही नाराज़ हो रहे हैं। आप एक भी लाल पगड़ी वाला दिखाओ तो सही। बात मामला बिगड़ता देख शास्त्री जी छात्रों को समझाने गए।
यह थी कि उस दिन पुलिस वाले खाकी पगड़ी में आए थे।
तो सभी ने एक शास्त्री जी की इस सूझबूझ और वाकपटुता से निरुत्तर हो गए।
सभी छात्र स्वर में मांग की कि जब तक लाल पगड़ी मैदान में रहेगी वे मैच नहीं होने देंगे।
बाद में शास्त्री जी ने उन्हें समझा बुझा दिया।
शास्त्री जी असमंजस में पड़ गए।
वे बात मानकर चले गए।
लाल पगड़ी यानी पुलिस का रहना तो आवश्यक है, अन्यथा झगड़े फसाद को कौन रोकेगा?
सचमुच ही व्यवहार कुशलता से कठिन से कठिन कार्य भी सुगमता से हल हो जाते हैं तथा बड़ी से बड़ी समस्याएँ आसानी से सुलझ जाती है।
शास्त्री जी को तुरंत एक रास्ता सूझा और उन्होंने छात्रों से कहा, आज तो आप मैच होने दीजिए, कल से एक भी लाल पगड़ी आपको यहाँ नहीं दिखेगी।
सूझबूझ से काम लेने वाला व्यक्ति कभी असफल नहीं होता। पाठ आठ, पोंगल। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। त्योहार जीवन की नीरसता दूर कर जीवन में रस घोलते हैं, जिससे हर्ष और उल्लास का वातावरण बनता है। धान की फ़सल कटने की खुशी में तमिलनाडु में मनाया जाने वाला पोंगल एक ऐसा ही त्योहार है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन, श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे चिंतन और मनन, व्याकरणिक द्वित्व व संयुक्त व्यंजन, वाक्य प्रयोग की की के प्रयोग द्वारा रिक्त स्थान भरना, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, समस्या समाधान, शिक्षा। हमें सभी त्योहार मिलजुल कर खुशी खुशी मनाने चाहिए। भारत को त्योहारों का देश कहा जाता है। इस देश में शायद ही कोई महीना ऐसा हो जिस महीने में कोई पर्व त्योहार न मनाया जाता हो। पोंगल तमिलनाडु में मनाया जाने वाला एक प्रसिद्ध त्योहार है, जो तई नामक तमिल महीने की पहली तारीख को मनाया जाता है। तमिलनाडु में धान की फ़सल समेटने के बाद लोग खुशी प्रकट करने के लिए पोंगल का त्योहार मनाते हैं।
यह।
दिन जनवरी के मध्य में आता है। पोंगल उत्तरायण के आरंभ का सूचक है। उत्तरायण का अर्थ है सूर्य का उत्तर दिशा में गमन। पोंगल के पहले और बाद वाले दिन का भी पोंगल जितना ही महत्व है। पोंगल के पहले वाले दिन को कहते हैं।
बोगी।
इस दिन लोग घर की सफ़ाई करते हैं, पुरानी और बेकार चीज़ों को फेंकते हैं या जला देते हैं। पोंगल से पहले सारी रात लोग बेकार चीज़ों की होली जलाते हैं। चीज़ों को जलाते हुए छोटे छोटे ढोल पीटते रहते हैं।
लड़के।
इस ढोल को तमिल में बोगी कोट्टू कहते हैं। ये ढोल इसी दिन के लिए बनाए जाते हैं। साँझ को जब घर में सफेदी हो चुकी होती है, तब फर्श को रगड़ रगड़ कर धोया पोंछा जाता है। चावल के आटे से फर्श पर कुछ आकृतियाँ बनाई जाती हैं, जिन्हें कोलम कहते हैं। कोलम नई फ़सल के चावल से बनाते हैं, इसलिए इसका विशेष महत्व है। कोलम के सुर्ख आटे को पानी में घोलकर उससे प्रत्येक कमरे के भीतर दीवारों के साथ साथ पट्टियाँ बनाई जाती हैं। पोंगल के लिए एक विशेष बर्तन खरीदा जाता है। उसमें दूध, नई फ़सल के चावल, गुड़ और मसाले डालकर सूर्य देवता के लिए शर्करई का भोग तैयार किया जाता है।
इसीलिए इस दिन को शर्करई पोंगल कहते हैं। जिस बर्तन में पोंगल बनाते हैं, पोंगल पान्नई कहलाता है।
वह।
बर्तन के गले पर हल्दी का पौधा बांधा जाता है। तमिलनाडु के लोग हल्दी को पवित्र मानते हैं। हल्दी और धान की फ़सल एक साथ निकलती है। इन्हीं दिनों ईख की फ़सल भी तैयार होती है। पोंगल की पूजा से पहले नए कपड़े पहनना ज़रूरी है, तभी पूजा में बैठने की अनुमति मिलती है। फिर सबके बीच शर्करई पोंगल बांटा जाता है। ईख काट काट कर गंडेरिया बनाई जाती है। तमिल में ईख को करम्बू और गंडेरी को करुम्बु तुंडम कहते हैं। पोंगल के बाद वाला दिन माट्टू पोंगल के रूप में मनाया जाता है। इस दिन पशुओं के प्रति कृतज्ञता प्रकट की जाती है, क्योंकि सारे साल वे ही परिवार की सेवा करते हैं। गायों के मस्तक पर हल्दी कुमकुम लगाई जाती है। उनके गले में पुष्पहार डालकर उनकी पूजा की जाती है। उसके बाद उन्हें पोंगल खिलाया जाता है। खेतों में काम करने वाले लोग बैलगाड़ियों, हलों और दूसरे औजारों, हथियारों पर रंग रोगन करते हैं। बैलों की सींगों को घिस घिस कर नोकदार बनाया जाता है। उन पर रंग रोगन लगाकर उनकी नोकों पर धातु के छल्ले मढ़ दिए जाते हैं। ये तैयारियाँ होती है मंजी बिरट्टू के लिए। रंग बिरंगे सींगों वाले बैल गले में मनके और घंटियाँ टनटनाते हुए गलियों में दौड़ते हैं। उनके पीछे युवकों के झुंड चलते हैं। कभी कभार कोई युवक किसी बैल को घेर कर उसकी पीठ पर सवार हो जाता है। कुछ फासले तक उसे दौड़ाने के बाद बैल के गले में बंधी रुपयों की थैली उतार लेता है।
वह।
रुपए उसी युवक के हो जाते हैं। पर सब बैल इतनी आसानी से काबू में नहीं आते। कुछ बैल तो बड़े उग्र होते हैं। अगर कोई उनके निकट जाकर उनकी सवारी करने की कोशिश करता है या उनके गले में पड़े फूलों के हार या रुपयों की थैली उतारना चाहता है तो वे भड़क उठते हैं। फिर भी कई लोग अकेले ही या मिलजुल कर बैलों से टक्कर लेते हैं। बहुत ही रोमांचक दृश्य देखने को मिलता है। सायंकाल ग्राम देवी के मंदिर परिसर में महिलाएँ पूजा करने जाती हैं। इसके बाद शुरू होती है बैलगाड़ियों की मनोरंजक दौड़, जिसमें सभी आयु वर्ग के लोग उत्साहपूर्वक शामिल होते हैं। पाठ नौ, टॉम का काम, टॉम्स टास्क। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। टॉम इस कहानी का नायक है। वह बहुत ही शरारती है। आइए देखें कि वह किस प्रकार अन्य बच्चों से काम करवाता है, साथ ही उनकी चीज़ें भी ले लेता है।
पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक शब्दों में ता जोड़कर नए शब्द बनाना, मुहावरे, समान तुक वाले शब्द, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, संवाद, शिक्षा, हमें बड़ों से सच नहीं छुपाना चाहिए और झूठ नहीं बोलना चाहिए। टॉम बड़ा ही शरारती बच्चा था।
वह।
अपने बालों के गीला होने का असली कारण अपनी मौसी आंट पॉली को कैसे बता सकता था? उसने आंट पॉली को बताया, आज बड़ी गर्मी थी तो सिर पर पानी छिड़कना पड़ा। देखो, अभी तक गीले हैं मेरे बाल। लेकिन पॉली भी तो टॉम को अच्छी तरह जानती थी। ज़रूर आज टॉम ने स्कूल से छुट्टी मारी होगी। मंद मंद मुस्कुराते हुए उन्होंने सोचा। हर दिन टॉम के स्कूल जाने से पहले वो उसकी कमीज पर एक धागा टांक देती थी। अपनी कमीज दिखाओ टॉम, अचानक आंट पॉली ने कहा। अगर टॉम स्कूल न जाकर नदी में तैरने गया होगा तो उसने कमीज उतारी होगी, तब तो धागा टूट ही गया होगा, उन्होंने मन ही मन सोचा।
वह। वह।
तो दंग रह गई जब उन्होंने देखा कि टॉम की कमीज पर धागा ज्यों का त्यों टंका हुआ है। ओ टॉम, सॉरी, मैंने तुम पर शक किया कि तुम स्कूल नहीं गए होगे। हाँ, मैं गलत थी, आंट पॉली ने कहा। टॉम ने बड़ी शालीनता से उनकी माफ़ी स्वीकारी और चलने को हुआ, लेकिन तभी सिड बोल पड़ा, आंट, आपने लाल धागा टांका था ना टॉम की कमीज पर? देखो देखो, यहाँ तो काला धागा है।
यह।
सुनते ही आंट पॉली का चेहरा तमतमा उठा और उनका चश्मा सरक कर थोड़ा नीचे आ गया। तुझे तो मैं अभी बताती हूँ टॉम, वो चीखी। टॉम सिड की ओर गुस्से से घूरते हुए बाहर निकल गया। पता नहीं आंट पॉली मुझे आज क्या सजा देंगी। आंट पॉली गुस्से में बड़बड़ाती जा रही थी। इसको सबक सिखाती हूँ मैं कल। उधर उदास टॉम पेड़ के नीचे बैठा सोच रहा था कि कैसे सिड से वो आज का बदला ले। अगले दिन आंट पॉली ने टॉम को एक बाल्टी पेंट और एक ब्रश पकड़ाया और बगीचे के चार दीवारी को शाम तक पेंट करने को कहा।
यह।
उसकी सजा थी।
लकड़ी की चार दीवारी नब्बे फीट लंबी थी और नौ फीट ऊँची। उसने ब्रश बाल्टी में डुबोया और पुताई करने लगा। इसको रंगने में तो पूरी ज़िंदगी लग जाएगी, वो मन ही मन बुदबुदाया। तभी उसके शरारती दिमाग को एक उपाय सूझा। झटपट दीवार पोतने में जुट गया।
वह।
उसी समय उसका दोस्त बेन वहाँ आ पहुँचा। मैं तैरने जा रहा हूँ, तुम चलोगे? उसने टॉम से पूछा। मैं तो यहाँ मज़े कर रहा हूँ, टॉम ने कहा और पुताई में जुटा रहा। क्या तुम मज़े कर रहे हो, वो भी पुताई करने में? बेन चिल्लाया। और क्या, ये मज़ेदार काम रोज रोज थोड़ी ना मिलता है। ऐसा कहकर टॉम मज़े से दीवार रंगने लगा। बेन सोच में पड़ गया। लग तो आसान काम रहा है।
यह।
बेन का भी पुताई करने का मन करने लगा। मुझे भी करने दो ना टॉम, वो गिड़गिड़ाया। नहीं, टॉम ने कहा, आंट पॉली ने मुझे ये काम सौंपा है। उन्होंने कहा था कि सौ में से एक इंसान के पास ही ये कला होती है। मेरे अलावा तो और कोई कर भी नहीं सकता है ना। फिर कुछ सोचते हुए टॉम ने कहा, हम्म, तुम्हें पीछे की तरफ़ का हिस्सा रंगने के लिए दे सकता हूँ। ठीक है, धन्यवाद। तुम इसके बदले में मेरा सेब ले सकते हो, बेन ने कहा। टॉम ने सेब की ओर लालच भरी नज़र डाली और झट से बेन को ब्रश पकड़ा दिया। अब बेन बेचारा पुताई कर रहा था और टॉम मियाँ आराम फरमाते हुए सेब खा रहे थे। देखते ही देखते दूसरे लड़के भी वहाँ जुटने लगे। दोपहर तक दीवार के दोनों तरफ़ का हिस्सा रंग कर तैयार हो चुका था। वहीं टॉम की जेब भी तरह तरह की चीज़ों से भरी हुई थी। क्या मैं अब खेलने जा सकता हूँ? टॉम ने आंट पॉली को पुकार कर पूछा। अरे, अभी कैसे जाओगे? काम तो पूरा किया नहीं होगा तुमने, आंट ने कहा। आप खुद ही देख लीजिए, टॉम ने कहा। तुम मुझसे झूठ तो बोलना ही मत, टॉम, आंट ने कहा। ये कहते ही उनकी नज़र चार दीवारी पर पड़ी। वहाँ का नज़ारा देख आंट पॉली इतनी खुश हुई कि उन्होंने एक ताज़ा लाल रसीला सेब टॉम को थमा दिया। टॉम गुनगुनाते हुए खेलने के लिए निकल पड़ा। पाठ दसवा, ये पल जाते यही ठहर। Would that the time could stop here.
पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। इस कविता के माध्यम से कवि ने बताया है कि बचपन जीवन का सबसे सुहाना समय होता है। जब यह बीत जाता है तो सब इसे याद करके सोचते हैं कि यह न बीतता तो कितना अच्छा होता। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, सस्वर वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, अनेकार्थी शब्दों के अर्थ लिखकर वाक्य बनाना, तुक वाले शब्द बनाना, समूह से भिन्न शब्दों पर गोला लगाना, वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखना, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, शिक्षा, हमें अपनी बचपन की बातें भूलनी नहीं चाहिए। पर्वत झरना नदी नहर, जीवन जाता ठहर।
वही।
पर्वत झरना नदी नहर, जीवन जाता ठहर।
वही।
कभी तितलियों के संग उड़ना बुलबुल जैसा गाना, कभी फुदकती कोरिया से घुल मिल कर बतियाना। लग जाते पैरों में पर ये पल जाते यहीं ठहर। लग जाते पैरों में पर ये पल जाते यहीं ठहर। कभी पतंग लूटने को हुड़दंगी दौड़ लगाना, आंधी में दौड़ दौड़ कर बगिया से आम चुराना। मगर लकड़ सुंगुआ का डर भरमाते क्षण यही ठहर। मगर लकड़ सुंगुआ का डर भरमाते क्षण यही ठहर। जानबूझकर भीग भीग बारिश में खूब नहाना, इधर उछलना उधर फिसलना बस्ता ले गिर जाना। बरसे मेघ छहर छहर बरसाती दिन यही ठहर। बरसे मेघ छहर छहर बरसाती दिन यही ठहर। ताल तलैया में कागज की नैया का तैराना, कुत्ते बिल्ली बछड़ों को ललकार खूब दौड़ाना। मेंढक बन करते टर टर रट्टू मनवा यही ठहर। मेंढक बन करते टर टर रट्टू मनवा यही ठहर। दादी माँ से जिद कर नियमित कथा कहानी सुनना, राजा रानी परी लोक के अनगिनत किस्से बुनना।
खहरे सा भागता पहर, रुक जा थम जा यही ठहर। खरहे सा भागता पहर, रुक जा थम जा यही ठहर। पाठ ग्यारहवा, ऋतुएँ, सीजन्स। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत पाठ में ऋतुओं तथा उनमें आ रहे बदलावों के विषय में संक्षिप्त जानकारी दी गई है। यह जानकारी आज की नई पीढ़ी के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे चिंतन और मनन, व्याकरणिक, कारक चिन्ह, वचन, संवाद लेखन, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, संवाद, कला संबद्धता, शिक्षा, प्रदूषण को रोकने के लिए अधिक संख्या में पेड़ लगाने होंगे और नदियों तथा तालाबों को स्वच्छ रखना होगा। कक्षा में अध्यापिका बच्चों को पढ़ा रही थी। पढ़ाते पढ़ाते उन्होंने मौसम के बारे में पूछना शुरू किया। मौसम की बात चलते ही बच्चे अपनी अपनी बात बताने लगे। वरुण ने कहा, मैडम, मुझे बसंत ऋतु बहुत अच्छी लगती है। इस मौसम में चारों ओर खुशहाली छा जाती है। मैं बसंत ऋतु पर कुछ पंक्तियाँ सुनाना चाहता हूँ। अध्यापिका, हाँ ज़रूर सुनाओ। वरुण, सर्दी बीती बसंत है आया, नया रूप वसुधा में पाया। रंग बिरंगे हैं फूल महकते, मीठे सुर में पंछी चहकते। है ऋतु बसंत की शोभा न्यारी, खिली खिली है बगिया सारी। बहुत अच्छे वरुण, इन्हीं विशेषताओं के कारण ही तो बसंत को ऋतुओं का राजा भी कहते हैं। अच्छा, अब बताओ कि बसंत के बाद कौन सी ऋतु आती है?
यह।
मोहित कहता है, मैम, गर्मी की ऋतु। अध्यापिका कहती है, ठीक कहा, गर्मी की ऋतु को ग्रीष्म ऋतु भी कहते हैं। क्या तुम भी गर्मी के बारे में कुछ बताना चाहोगे? मोहित कहता है, हाँ मैम, मैं भी एक कविता के रूप में गर्मी की ऋतु की कुछ विशेषताएँ बताना चाहता हूँ। अध्यापिका, हाँ बताओ। मोहित कहता है, गर्मी आई गर्मी आई, मीठे रसीले आम, खरबूजा तरबूजा है भाता, सूरज सबको खूब तपाता।
है लाई।
आइसक्रीम ठंडी ठंडी खाओ, गर्मी को यूँ दूर भगाओ।
अध्यापिका, वाह मोहित, बहुत अच्छे। आज तो सब कविता में ही अपनी बात कह रहे हैं। अच्छा अगली ऋतु कौन सी है? संगीता, मैम, वर्षा ऋतु, इसे बरसात भी कहते हैं। मैं इस पर एक कविता सुनाना चाहती हूँ। अध्यापिका, सुनाओ। संगीता, काले काले बादल आए, झम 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 जल बरसाए, पंख फैलाए नाचे मोर, टर टर मेंढक करता शोर, हरी हुई पेड़ों की डाली, चहु ओर छाए हरियाली। अध्यापिका अच्छा वर्षा के बाद कौन सी ऋतु आती है? शिखा, मैम, सर्दी की। अध्यापिका हाँ और सर्दी की ऋतु को शरद ऋतु भी कहते हैं। इस ऋतु में खूब ठंड पड़ती है। सूरज देर से निकलता है, जिससे ठंड और सताती है। मानवी हाँ मैम, और इस ऋतु में हमें मोटे मोटे कपड़े पहनने पड़ते हैं, रजाई ओढ़नी पड़ती है। अध्यापिका, कोई इस ऋतु पर भी कविता सुनाएगा क्या? नमन हाँ मैडम, मैं सुनाता हूँ। सर्दी का मौसम बड़ा निराला, मोजे, मफलर, स्वेटर वाला। सर्दी थर थर खूब कम पाती, सुबह शाम अंगीठी भाती। सर्दी त्योहारों को लाई, खेल खिलौने और मिठाई। अध्यापिका कहती हैं, बहुत बढ़िया नमन, लेकिन तुम लोगों को पता है कि इन चार प्रमुख ऋतुओं के अलावा हेमंत और शिशिर भी अन्य दो ऋतुएँ हैं। इनके विषय में फिर कभी बात करेंगे। सुमित, लेकिन मैम, आजकल अधिक गर्मी क्यों पड़ रही है और मौसम में बदलाव क्यों आ रहे हैं? अध्यापिका हाँ बच्चों, आजकल हम लोगों की गलतियों के कारण इन ऋतुओं में काफ़ी बदलाव आ गया है। प्रदूषण के बढ़ने के कारण ऋतु चक्र प्रभावित हुआ है। अब समय पर बरसात नहीं होती, सर्दी की ऋतु में गर्मी पड़ती है। सभी ऋतुओं का समय अनिश्चित हो गया है। किरण, मैम, फिर हमें क्या करना होगा? अध्यापिका, हमें अधिक से अधिक वृक्ष लगाने होंगे। वहीं नदियों, तालाबों की भी उचित देखभाल करनी होगी। प्रदूषण को रोकना होगा, प्रकृति की रक्षा करनी होगी। सभी बच्चे, ठीक है मैम, अब से हम पेड़ों की देखभाल करेंगे। सभी को प्रदूषण कम करने के लिए जागरूक करेंगे, जिससे हमारी ऋतुएँ फिर से सही समय पर आकर अपना सौंदर्य फैलाएँगी। पाठ बारहवा, स्वर्ण मंदिर की सैर, a trip to golden temple. पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन।
प्रस्तुत पाठ में स्वर्ण मंदिर परिसर में चलने वाले लंगर सेवा के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर, पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक शब्दों को तोड़कर लिखना, क्रिया शब्दों को रेखांकित करना, मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करना, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, लेखन, परियोजना कार्य, शिक्षा, हमें जरूरतमंदों को भोजन कराना चाहिए। स्नेहा आज बहुत खुश थी। वो न जाने कब से स्वर्ण मंदिर देखना चाहती थी और आज जब माधुरी मैडम ने कक्षा में ये घोषणा की कि रविवार के दिन सभी विद्यार्थियों को स्वर्ण मंदिर भ्रमण के लिए ले जाया जाएगा तो उसकी खुशी का तो ठिकाना ही नहीं रहा। वो बेसब्री से रविवार का इंतजार करने लगी। रविवार के दिन बस सभी विद्यार्थियों को लेकर स्वर्ण मंदिर की ओर चल पड़ी। स्वर्ण मंदिर पहुंचकर विद्यार्थियों ने श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखी। इतनी भारी भीड़ देखकर वे दंग रह गए। माधुरी मैम बच्चों के चेहरों के भाव समझ गई। वे बोली, अरे बच्चों, अभी से आश्चर्य में पड़ गए। आश्चर्य का असली विषय तो यहाँ होने वाला लंगर है। क्या तुम लोग जानते हो कि यहाँ लगभग एक लाख श्रद्धालु हर रोज भोजन करते हैं? सच? नेहा ने हैरान होकर कहा। हाँ, लंगर के विषय में अधिक जानकारी हमें यहाँ के प्रभारी से मिलेगी। चलो उनसे मिलते हैं। माधुरी मैडम सब बच्चों के साथ प्रभारी महोदय के पास पहुँची। प्रभारी महोदय बच्चों को देखकर बहुत खुश हुए। बच्चों, प्रभारी महोदय जो भी बताएँगे सारी बातें आपको ध्यान से सुननी है।
वह।
आप इस विषय पर एक रिपोर्ट तैयार करेंगे और जिसकी रिपोर्ट सबसे अच्छी होगी उसे एक शानदार इनाम मिलेगा, माधुरी मैडम बोली। प्रभारी महोदय ने सभी बच्चों का स्वागत किया और बोले, बच्चों, स्वर्ण मंदिर में होने वाले लंगर की मुख्य बातें इस प्रकार हैं। लंगर की शुरुआत लगभग 1418 में गुरु नानक देव जी ने की थी। उन्होंने बिना किसी जातीय या धार्मिक भेदभाव के लोगों को खाना खिलाने की मुहिम शुरू की थी। यहाँ 24 घंटे भोजन की सुविधा उपलब्ध है। यहाँ खाना खिलाने के लिए दो बड़े हॉल हैं, जिनमें एक बार में 5000 लोग आराम से बैठकर भोजन कर सकते हैं।
यहाँ लगभग 450 स्वयंसेवी भोजन बनाने तथा खिलाने में सहायता करते हैं। रोजाना गैस के 100 सिलेंडर और 5000 किलो लकड़ी ईंधन के रूप में प्रयोग होती है। स्वर्ण मंदिर में करीब एक लाख लोग रोज खाना खाते हैं। यहाँ रोजाना लगभग 7000 किलो गेहूं का आटा, 1300 किलो दाल, 1200 किलो चावल और 500 किलो घी का प्रयोग होता है। इसी मात्रा में अन्य खाद्य पदार्थ भी प्रयोग होते हैं। माधुरी मैडम ने इतनी सारी जानकारी देने के लिए प्रभारी महोदय को धन्यवाद दिया। फिर उन्होंने सभी बच्चों को बस में बैठने का आदेश दिया। सभी लोग वापस अपने अपने स्थान पर बैठ गए। सब लोग बड़े खुश व संतुष्ट दिखाई दे रहे थे, क्योंकि आज उन सबने जाना था कि सेवा से बढ़कर दुनिया में कुछ भी नहीं है।
यह।
पाठ तेरहवा, लक्ष्य की पहचान, टारगेट आइडेंटिफिकेशन। पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। जो लोग अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित रखते हैं, वे ही जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। हमें सदा अपने लक्ष्य को ध्यान में रखकर ही कार्य करना चाहिए। इस एकांकिका में इसी बात की चर्चा की गई है। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे, चिंतन और मनन, व्याकरणिक, समानार्थी शब्द, वचन एवं संवाद लेखन, विषय संवर्धन गतिविधियां, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, परियोजना कार्य, कला संबद्धता, लेखन, शिक्षा। हमें सदैव अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित रखना चाहिए। स्थान गुरु द्रोणाचार्य का आश्रम। समय सूर्योदय काल। पात्र गुरु द्रोणाचार्य, युधिष्ठिर, दुर्योधन, भीम, अर्जुन व अन्य शिष्य। कौरव और पांडव अपने अपने धनुष्य बाण लिए हुए एक ओर बैठे थे। चेहरे पर परीक्षा का भय नजर आ रहा था। दूसरी ओर एक विशाल काय वृक्ष है। वृक्ष की एक शाखा पर मिट्टी की चिड़िया रखी है। गुरु द्रोणाचार्य प्रवेश करते हैं। सभी शिष्य अपने अपने स्थान पर खड़े होकर प्रणाम गुरुदेव कहते हैं। द्रोणाचार्य आशीर्वाद की मुद्रा में हाथ उठाते हुए कहते हैं, आयुष्मान भव। हे भरतवंशी राजकुमारों, आज तुम्हारी परीक्षा है। मुझे विश्वास है तुम पूरी तैयारी के साथ आए होगे।
सभी शिष्य कहते हैं एक स्वर में, हाँ गुरुदेव, आप आज्ञा दीजिए कि हमें क्या करना है, हम सब परीक्षा के लिए तैयार हैं। द्रोणाचार्य वृक्ष की ओर संकेत करते हुए कहते हैं, सामने वाले वृक्ष की ओर ध्यान से देखो, वृक्ष पर एक चिड़िया रखी हुई है।
वह।
चिड़िया मिट्टी से बनाई गई है, तुम्हें उसकी आँख पर निशाना साधना है। जब मैं कहूँ तभी तुम तीर छोड़ना, समझ गए? इस लक्ष्य का भेदन ही तुम्हारी असली परीक्षा है। सभी शिष्य कहते हैं, जी गुरुदेव। द्रोणाचार्य, राजकुमार युधिष्ठिर, पहले तुम आओ। युधिष्ठिर धनुष बाण संभालकर निशाना साधने का अभिनय करते हुए, आज्ञा दीजिए गुरुदेव। द्रोणाचार्य कहते हैं, युधिष्ठिर, निशाना साध लिया तो बताओ तुम्हें क्या दिखाई दे रहा है? युधिष्ठिर, गुरुदेव, मैं एक विशालकाय वृक्ष पर एक चिड़िया देख रहा हूँ। द्रोणाचार्य, इसके अतिरिक्त भी कुछ दिखाई दे रहा है? युधिष्ठिर, हाँ गुरुदेव, आसमान भी दिखाई दे रहा है। द्रोणाचार्य, ठीक है, तुम तनिक देर रुक जाओ, अभी तीर मत चलाना। युधिष्ठिर, जो आज्ञा गुरुदेव। युधिष्ठिर अपने स्थान पर वापस चला जाता है। द्रोणाचार्य, दुर्योधन तुम आओ। दुर्योधन, गुरुदेव, मुझे पहले ही मालूम था कि युधिष्ठिर इस परीक्षा में कभी सफल नहीं हो सकता। इस परीक्षा में मेरे सिवाय और कोई सफल नहीं हो सकता। द्रोणाचार्य, अच्छा दुर्योधन, ज्यादा मत बोलो, आओ निशाना साधो। दुर्योधन धनुष बाण उठाकर निशाना साधने का अभिनय करता है। गुरुदेव, मैं तैयार हूं, आज्ञा हो तो तीर चलाऊं। द्रोणाचार्य, अभी नहीं, पहले मेरे प्रश्न का उत्तर दो। क्या तुम्हें चिड़िया के अलावा कुछ और भी दिखाई दे रहा है? दुर्योधन, हाँ गुरुदेव, मुझे वृक्ष पर फल और पत्ते भी दिखाई दे रहे हैं। भीम हंसते हुए कहते हैं, गुरुदेव, इसे तो फल ही दिखाई दे रहे हैं, इसका निशाना भी फलों पर ही लगेगा। गुरुदेव, आप मुझे आज्ञा दीजिए। द्रोणाचार्य, दुर्योधन, धनुष से बाण हटा लो। दुर्योधन, क्या गुरुदेव, आप मेरी योग्यता पर संदेह कर रहे हैं?
यह।
द्रोणाचार्य, इसका उत्तर मैं तुम्हें बाद में दूंगा, अभी भीम की बारी है। भीम की ओर संकेत करते हुए, भीम तुम आगे आओ और निशाना साधो। भीम धनुष बाण हाथ में लिए हुए और निशाना साध कर कहते हैं, गुरुदेव आदेश दीजिए। द्रोणाचार्य, मेरे प्रश्न का उत्तर दिए बिना तीर मत चलाना भीम।
भीम, आपके आदेश का पालन होगा गुरुदेव। द्रोणाचार्य, ठीक है भीम, तुम्हें इस समय क्या क्या दिखाई दे रहा है? भीम, गुरुदेव, विशालकाय वृक्ष वृक्ष की शाखा शाखा पर चिड़िया और चिड़िया के साथ हरे भरे पत्ते। इसके साथ साथ आश्रम का भोजन कक्ष, जहाँ अनेक प्रकार के स्वादिष्ट व्यंजन रखे हैं। गुरुदेव, शीघ्र आदेश करें, मुँह में पानी आ रहा है। द्रोणाचार्य, भीम, अभी ठहरो, तीर धनुष से हटा लो, नहीं तो तुम्हारा तीर भोजन कक्ष की ओर ही जाएगा। भीम, क्षमा कीजिए गुरुदेव, मेरी योग्यता पर तो विश्वास कीजिए। द्रोणाचार्य, भीम, इस तरह निशाना लगाना तुम्हारे वश की बात नहीं है। अर्जुन, आगे आओ, अब तुम्हारी बारी है। अर्जुन आगे बढ़ता है और धनुष पर बाण चढ़ाता है। अर्जुन, निशाना साधो। क्या तुम्हें ये वृक्ष, शाखा और शाखा पर रखी चिड़िया दिखाई दे रही है? अर्जुन, क्षमा करे गुरुदेव, मुझे तो मात्र चिड़िया की आँख ही दिखाई दे रही है। द्रोणाचार्य, अर्जुन, सच कह रहे हो? अर्जुन, हाँ गुरुदेव, आप निश्चिंत होकर तीर छोड़ने की आज्ञा दीजिए। द्रोणाचार्य, अर्जुन, तुम बाण चला सकते हो। अर्जुन तीर चलाता है और तीर चिड़िया की आँख में लगता है। सभी उपस्थित राजकुमार और गुरु द्रोणाचार्य तालियाँ बजाकर अर्जुन का उत्साहवर्धन करते हैं। अर्जुन, आदरणीय गुरुदेव, सब आपकी शिक्षा का फल है, इसमें मेरा कोई योगदान नहीं है।
यह।
द्रोणाचार्य अर्जुन को गले लगाते हुए, शाबाश, मुझे तुमसे यही आशा थी। तुम अपने लक्ष्य को भेदने में सफल हो गए। तुमने केवल लक्ष्य देखा और अपनी नज़र भी उसी पर केंद्रित रखी। यदि तुम्हारे भाई भी तुम्हारी तरह ही लक्ष्य पर स्थिर रह पाते तो वे भी सफल हो सकते थे। हे राजकुमारों, वास्तव में जो लक्ष्य से भटक जाते हैं, वे अपने लक्ष्य तक नहीं पहुँच पाते हैं। यदि सफलता चाहते हो तो अर्जुन की तरह अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित रखो। सभी शिष्य, जी हाँ गुरुदेव, आपका कहना बिल्कुल ठीक है। पाठ चौदहवा, पुष्प की अभिलाषा, द फ्लावर्स विश. पाठ परिचय, चैप्टर इंट्रोडक्शन। प्रस्तुत कविता में फूल के माध्यम से देशभक्ति का संदेश दिया गया है। हर देशवासी के हृदय में देश के प्रति प्रेम अवश्य होना चाहिए। पाठ का उद्देश्य, चैप्टर ऑब्जेक्टिव, कौशल, सस्वर वाचन श्रवण, पठन पाठन, मौखिक व लिखित प्रश्नोत्तर। पाठ से आगे चिंतन और मनन, व्याकरणिक, रूढ़ तथा यौगिक शब्द, समानार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, विषय संवर्धन गतिविधियाँ, जीवन कौशल, रचनात्मक कौशल, खोजबीन। शिक्षा, हमें अपने देश से प्यार करना चाहिए। चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊँ। चाह नहीं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं। चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि मैं डाला जाऊँ। चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं, भाग्य पर इठलाऊं। मुझे तोड़ लेना वनमाला, उस पथ में देना तुम फेंक। मातृभूमि पर शीश चढ़ाने, जिस पथ जाए वीर अनेक, जिस पथ जाए वीर अनेक।